हेलो बच्चों, क्या हालचाल, कैसे हैं आप और कैसी चल रही है आपकी जेईई मेंस की तैयारी? मैं उम्मीद करता हूं कि आपकी जेईई मेंस की तैयारी मस्त चल रही होगी और आप बहुत बिजी होगे पढ़ने में, जिसके लिए आप एक्चुअली इतने दिनों से प्रिपरेशन कर रहे हो। मैं यहाँ आज एक वीडियो के साथ आया हूँ। एक्चुअली आपको इन आखिरी के 10-12 दिनों में एग्जैक्टली किस तरह से कैसे प्रोसीड करना चाहिए प्राइमरली पीसी में, physical chemistry में, ये बताने की कोशिश करूंगा। सो बेसिकली लास्ट 10 डेज के लिए strategy क्या होनी चाहिए ये बात करते हैं। अच्छा, उससे पहले मैं सबसे पहले ये चीज़ आपको स्पेसिफाई करना चाहूँगा कि एक चीज़ जो हमेशा आपको ध्यान रखनी है वो ये कि अपनी तरफ से फुल एफर्ट्स करने होते हैं, फुल एफर्ट्स 100% अपनी मेहनत, मतलब अपना खुद का 100% देना है और खुश रहना है, बहुत खुश रहना है। और खुश आप कैसे रहोगे? जो काम आप करने आए हो उसको जब पूरी ईमानदारी से करोगे तो अंदर से वो जो सेटिस्फैक्शन आएगा वो आपको खुश रखेगा। और आप खुद शायद इस चीज से रिलेट कर पाते होगे क्योंकि मैंने भी तैयारी की है। और अगर किसी दिन ऐसा निकल जाता था जिस दिन जो पर्पज लेके हम लोग बैठे हुए हैं या आए हैं जेईई क्लियर करने के लिए, सपोज किसी दिन उस ढंग से पढ़ाई नहीं होती थी तो अंदर से महसूस होता था कि यार कुछ ना कुछ आज का दिन गड़बड़ हुआ है और मुझसे गड़बड़ी हुई है, मुझसे गलती हुई है और वो आगे नहीं होनी चाहिए। ये जो भावना है ये आपके अंदर होनी चाहिए। इसीलिए आप हर दिन खूब जबरदस्त मेहनत करोगे और जिस दिन आप खूब मेहनत करोगे अंदर से सेटिस्फाइड रहोगे। बेटा कुछ भी रिजल्ट हो उसके लिए वरी नहीं करना है। जब आप खूब मेहनत करते हो तो मेरा यकीन मानिएगा, ये मेरे वर्ड्स हैं, आपको उस मेहनत का रिजल्ट कभी ना कभी मिलेगा। किसी को जल्दी मिलता है, किसी को देर से मिलता है, लेकिन रिजल्ट जरूर मिलता है मेहनत का। ठीक है, तो मेहनत आपको लगातार करते जाना है। अब आखिरी के इन 10 दिनों में एग्जैक्टली आपको क्या करना है बेटा, सबसे पहले तो एक चीज जरूरी है कि आप अपनी बायोलॉजिकल क्लॉक को सेट करो। ठीक है, आपको जरूरत है कि ये जो आपका माइंड क्लॉक है और जो पूरे शरीर की एक तरह से सिंक्रोनाइजेशन है या आप बोल सकते हो जो ट्यूनिंग है, उसको प्रॉपर करनी है। क्यों प्रॉपर करनी है? क्योंकि आप जिस स्लॉट में एग्जाम दे रहे होगे 9 से 12 और 3 से 6, कोशिश करो बेटा कि 9 से 12 और 3 से 6 में एक पेपर जरूर लगाएं, एक मॉक टेस्ट पेपर ले लो या कुछ भी ले लो। और अगर जो बच्चे ये कह रहे हैं कि नहीं हम पेपर नहीं लगाना चाहते, उससे आ, हमें कॉन्फिडेंस नहीं आता या शायद उनका कॉन्फिडेंस कम होता होगा, कोई बात नहीं, आप 9 से 12 और 3 से 6 जिस समय पेपर है बच्चे, जिस समय पेपर है जो शिफ्ट में, क्योंकि मॉर्निंग और इवनिंग दो शिफ्ट में पेपर होना है और दो शिफ्ट में पेपर होने के लिए कभी तो आपको 9 से 12 तो मतलब अभी आपको मालूम नहीं है, नाइन टू ट्वेल्व और थ्री टू सिक्स ये कुछ भी स्लॉट मिल सकता है ना बेटा। तो कोशिश करो बच्चे कि अगर आपका पेपर लगाने का मन नहीं है तो कम से कम इस स्लॉट में बहुत जबरदस्त तरीके से पढ़ाई करनी। पढ़ाई करने का मतलब क्या है, आपको चेयर और टेबल पे बैठना है, प्रॉपर बैठना बेटा, प्रॉपर बैठना है और कोशिश करनी है कि तीन आवर्स की सिटिंग रखें, तीन आवर्स की सिटिंग रखें, कोशिश ये करनी है, ठीक है। उन तीन आवर्स में आपको किसी चीज के लिए नहीं उठना है, ना पानी पीने के लिए उठना है, ना किसी भी चीज के लिए नहीं उठना है। मोबाइल एकदम बंद करके रखें, तीन से छह और नौ से बारह, कोशिश ये करें, ठीक है। जब आप, जब मैं ये बोलता हूं कि सिटिंग आवर्स तीन के रखिए, तो उस सिटिंग तीन आवर्स को रखने में सिर्फ बैठना नहीं है, ऑब्वियसली बैठ के अपने दिमाग को चलाना है, एक टारगेट लेके बैठना। अगर आप पेपर सॉल्व कर रहे हो, मॉक टेस्ट पेपर करो तो वेल एंड गुड, अगर आप नहीं कर रहे हो तो बेटर है कि एक टारगेट लेके बैठो। जैसे सपोज आप फिजिक्स पढ़ने वाले हो या केमिस्ट्री पढ़ने वाले हो या मैथ्स पढ़ने वाले हो, कुछ भी हो, तो आप जब बैठोगे तीन बजे या नौ बजे तो एक टारगेट सेट करके बैठिए कि अगले तीन घंटे में मुझे इतना पोर्शन कंप्लीट कर लेना है, और टारगेट को अटेन करने के लिए उसी के अकॉर्डिंगली बेटा वर्क करिए। आइडियली तो मैं ये चाहूंगा कि आप इन ड्यूरेशंस में एक, अ, टेस्ट पेपर सॉल्व कर लें, कहीं आप इजी जेई मेंस लेवल का है ना, ऐसा ना हो कि बहुत मुश्किल लेवल का पेपर है और आप इनफैक्ट मैं आपको बोल रहा हूं कि पेपर सॉल्व करो ताकि आपका बायोलॉजिकल क्लॉक सेट हो जाए, लेकिन उसका उल्टा हो रहा है क्योंकि आपको पेपर इतना हार्ड मिला है कि आपका जो मोटिवेशन अंदर है वो भी जाता जाएगा और इनफैक्ट आपका मेंटल स्टेट गड़बड़ाएगा। वो इसलिए क्योंकि आप सोचोगे हमसे तो क्वेश्चन ही नहीं हो रहे हैं। तो जेई मेंस लेवल के जो रियल जेई मेंस का लेवल होता है बेटा उसी लेवल का, क्योंकि आपको मार्केट में बहुत जगह बहुत सारे पेपर्स और मॉक टेस्ट सीरीज मिलती हैं जहां पे मेंस के लेवल के नहीं पूछा जाता है, एक्चुअली वो काफी उससे ऊपर लेवल होता है। इनफैक्ट बहुत सारी जगहों पे जेई मेंस के लेवल को बोला जाता है, लेकिन वो एडवांस से भी कभी-कभी टफ होता है। तो कोशिश करें कि मेंस लेवल के मॉक टेस्ट पेपर को इन ड्यूरेशंस में जरूर करें, उससे आपका जो दिमाग है और जो पूरा शरीर है वो उस दिन के लिए, जिस दिन आपका पेपर होगा उस दिन के लिए एकदम वेल ट्यून्ड हो जाएगा, आपको कुछ नया नहीं लगने वाला है और आप प्रेशर भी फील नहीं करोगे। आपको प्रेशर नहीं फील होगा कि मुझे जल्दी जल्दी इन तीन घंटे में ये ये क्वेश्चंस करने हैं, क्योंकि आप उस सिचुएशन के लिए ऑलरेडी हैबिचुअल हो चुके हो। ये चीज आपको पहले से कर लेनी चाहिए थी, लेकिन अभी भी देर नहीं हुई, दस से बारह दिन बाकी हैं। जो बच्चे भी अभी तक इसको नहीं कर रहे थे, प्लीज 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 आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि इस ड्यूरेशन में आप एक मॉक टेस्ट पेपर जरूर सॉल्व करें, ठीक है बेटा। ये तो हो गया सबसे जरूरी बात जो बहुत अहम है। आप याद रखिएगा, सभी लोग मेहनत करते हैं, लेकिन कुछ लोग एक्सेल कर पाते हैं क्योंकि उस मेहनत को वो बहुत स्मार्टली करते हैं, बहुत जबरदस्त तरीके से दिमाग लगा के करते हैं ना। तो मेहनत को एकदम स्मार्ट मेहनत करनी है, ठीक है। अब, अब अगर मैं पीसी की बात करूं physical chemistry में, तो क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपन physical chemistry में और कैसे इन 10 दिनों में आपको आगे बढ़ना है। बच्चों, आपने अपनी कोचिंग के तैयारी के दौरान अपने नोट्स बनाए होंगे, अपने आप सभी लोग नोट्स बनाते हैं, है ना, नोट्स बनाए होंगे और हो सकता है किन्हीं किन्हीं बच्चों ने शॉर्ट नोट्स भी बनाए हों। तो अब जरूरत है कि हर चैप्टर से रिलेटेड वो जो शॉर्ट नोट्स आपने बना रखे हैं, जो कहीं फॉर्मूलों की लिस्ट है, उनको रिवाइज करिए। तो आपको पेपर लगाना है, मॉक टेस्ट पेपर लगाना है उस ड्यूरेशन में। और physical chemistry के लिए अगर मैं प्राइमरली बात करूं तो फिर आपको क्या करना है, हर चैप्टर के लिए बच्चे उस चैप्टर के जो शॉर्ट नोट्स आपने बना रखे होंगे वो फॉर्मूले को रिवाइज करो। अगर शॉर्ट नोट्स आपने नहीं बना रखे हैं तो जल्दी जल्दी जो आपने पूरे नोट्स लिख रखे हैं उनको ही जल्दी जल्दी रिवाइज करो, लेकिन वो थोड़ा जल्दी करना पड़ेगा। फॉर्मूलों को बहुत अच्छे ढंग से याद रखना है। जेईई मेंस में मेरी आप ये बात ध्यान रखना, almost 90% of the physical chemistry questions are directly formula based। मतलब वैल्यूज रखोगे रिजल्ट मिलेगा, वैल्यूज रखोगे रिजल्ट मिलेगा। मैं बोल रहा हूं पीसी के 90% क्वेश्चंस में ऐसा होगा कि आपको फॉर्मूले में बस वैल्यूज फीड करनी है और सॉल्व करना है। तो फॉर्मूले बहुत जरूरी होते हैं याद रखने। 90% क्वेश्चंस तो आप सिर्फ ये चीज करके कर सकते हो, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, बच्चे फॉर्मूले ही याद नहीं रखते। कई बच्चे याद रखते हैं तो वहां पे जंबल अप कर लेते हैं, मेस अप कर देते हैं, कहीं माइनस है तो उसको प्लस करेंगे, जो चीज न्यूमरेटर में आएगी तो उसको डिनोमिनेटर में याद कर लेते हैं। मतलब वो प्रेशर के कारण क्या होगा कि चीजों को वो गड़बड़ करते हैं। फॉर्मूले तो उनको याद रहते हैं लेकिन वो प्रेशर के कारण वहां उल्टा सीधा अप्लाई करते हैं। तो बहुत अच्छे से याद करिए, हो सके तो फॉर्मूलों को लिख लिख के याद करिए, वो ज्यादा बेटर होगा। अब मैं अगर चैप्टर्स की बात करूं कि कौन-कौन से चैप्टर्स प्राइमरली मोर इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए, तो चैप्टर अगर मैं 11 से शुरू करूं बच्चे, हालांकि सभी चैप्टर्स इंपॉर्टेंट होते हैं, ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि बेटा आपको मालूम है कि पेपर कई सेट में हो रहा है, तो आप कई सेशंस में पेपर देने जा रहे हो। अब प्रॉब्लम यह है कि जब 6 या 8 सेशन में पेपर होता है तो एक्चुअली एनटीए को 6 पेपर या 8 पेपर्स बनाने हैं, 6 या 8 पेपर बनाने हैं। अब आप एनटीए की जगह पे खुद को रख के देखो, यदि आपको 8 पेपर्स बनाने हो केमिस्ट्री के, तो आप कहां-कहां से क्वेश्चन सेलेक्ट करोगे? आप आइडियली एक्चुअली क्या होने वाला है, आप पूरी length and breadth of syllabus को कवर कर लोगे, मतलब हर चैप्टर ऑलमोस्ट कवर कर लो। अगर मुझे एक पेपर बनाना होता तो कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स से क्वेश्चंस होंगे, लेकिन अगर मुझे 8 पेपर्स बनाने हो तो सभी टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि फिर ये लक है आपका, आप किसी सेशन में हो और उस सेशन में हो सकता है कि लेस इंपॉर्टेंट चैप्टर से क्वेश्चन आ जाए। तो आइडियली बेटा आपको तो सभी चैप्टर्स पे फोकस करने हैं, सभी चैप्टर्स पे फोकस करने हैं, लेकिन अगर पिछले कुछ सालों के ट्रेंड्स को अगर मैं देखूँ तो मैं बता सकता हूँ कि कौन से चैप्टर्स बहुत ज्यादा रेलेवेंस या इंपॉर्टेंस रखते हैं। उन चैप्टर्स में अगर मैं 11th की बात करूँ तो देखो मोल कॉन्सेप्ट, मोल या आप बोल सकते हो स्टाइशियोमेट्री वाला पूरा सेक्शन, स्टाइशियोमेट्री वाला। मोल में क्या है, स्टाइशियोमेट्री, स्टाइशियोमेट्री में कॉन्सेंट्रेशन टर्म, रिडॉक्स, ये सब कुछ आ गया। तो मोल स्टाइशियोमेट्री वाला जो पोर्शन है दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। हाँ, क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ना मिले। अब मोल स्टाइशियोमेट्री में क्या-क्या चीजें इंक्लूडेड है ध्यान से सुन लो। मोल कॉन्सेप्ट बेसिक चीजें, स्टाइशियोमेट्री जहां पे लिमिटिंग रिएक्टेंट के कॉन्सेप्ट्स हैं, फिर यूडियोमेट्री गैस एनालिसिस से रिएक्शन क्वेश्चंस हो सकते हैं, concentration terms, molarity, normality, mole fraction, molality, इनका एक दूसरे में कन्वर्जन, डाइल्यूशन और मिक्सिंग ऑफ सॉल्यूशन, ये सारी चीजें इसमें कवर हो जाती हैं। फिर जो दूसरे चैप्टर की बात करें जो 11th के पोर्शन से वेरी इंपॉर्टेंट है वो है एटॉमिक स्ट्रक्चर या structure of atom, atomic structure, this is very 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 important. आप पिछले 15-20 सालों के पेपर जेईई मेंस के उठा के देख लेना बच्चे, ये सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले पोर्शन में से एक है। फिजिकल में बहुत सारे क्वेश्चंस आपको एटॉमिक स्ट्रक्चर से मिलते हैं अगर आप लास्ट ईयर के पेपर्स उठा के देखोगे। और मैं बता दूँ फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, फॉर्मूले में वैल्यूज रखिए आपको रिजल्ट मिलेगा। बोर्स थ्योरी के जो भी रिजल्ट्स हैं याद कर लीजिएगा, de Broglie's hypothesis, photo electric effect और अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल पे बेस्ड जो भी फॉर्मूले हैं प्लीज याद कर लीजिएगा। श्रोडिंगर बहुत ज्यादा नहीं पूछते, एक आध दो साल में थोड़ा बहुत बेसिक चीजें पूछी हैं। हाँ, तो श्रोडिंगर बहुत बेसिक लेवल का पूछते हैं, एडवांस में बहुत एडवांस लेवल का पूछते हैं, लेकिन यहाँ पे श्रोडिंगर को आप बहुत बेसिक रख सकते हो और अगर आपके पास समय की कमी है तो आप उसको स्किप भी कर सकते हो श्रोडिंगर वाले पोर्शन को, लेकिन बाकी पूरा करना है। तो ये दो चैप्टर्स हैं जो कि मैं बोल सकता हूँ कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब 11th के कुछ और चैप्टर्स हैं जो कि एक्चुअली बच जाते हैं, वो हैं गैसियस स्टेट। अब उससे क्वेश्चन आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता। रियल गैसेस बहुत कम चांसेस होते हैं क्वेश्चंस आने के, रियल गैसेस। अब ये पूरी तरह से अगर आप पिछले 10 सालों के पेपर देखोगे तो रियल गैस से क्वेश्चंस बहुत कम मिलेंगे, बहुत कम मिलेंगे। ये चांस की बात है कि आप किसी सेशन में हो और उस सेशन में रियल गैस का क्वेश्चन आ जाए। लेकिन ये दो 11th के अगर, अगर कुछ लास्ट के कुछ दिन होंगे, वैसे तो आइडियली आपको फॉर्मूला, लेकिन आपको चैप्टर वाइज अगर ये चाहिए तो ये। और ट्वेल्थ, ज्यादातर बच्चे ट्वेल्थ से पोर्शन कवर्ड होता है। हालाँकि अगर मैं बात करूँ 11th एनसीईआरटी को ध्यान में रखते हुए अगर आप 11th के पोर्शन की बात करो तो उसमें एक चैप्टर और काफी अच्छे से पूछते हैं, थर्मोकेमिस्ट्री। थर्मोकेमिस्ट्री है ना, एनसीईआरटी के पर्सपेक्टिव में, क्योंकि एनसीईआरटी में ये जो थर्मोकेमिस्ट्री वाला पोर्शन है वो क्लास इलेवेंथ में। एक चीज और बेटा, इक्विलिब्रियम में दो चैप्टर्स आते हैं, हम लोग दो चैप्टर्स पढ़ते हैं, केमिकल इक्विलिब्रियम, आयनिक इक्विलिब्रियम, ये आपको इलेवेंथ की एनसीईआरटी में मिलेगा, आयनिक और केमिकल इक्विलिब्रियम। आयनिक इक्विलिब्रियम में बहुत सारे फॉर्मूले हैं और फॉर्मूले बेस्ड क्वेश्चंस ही आते हैं, तो आयनिक इक्विलिब्रियम भी ये इलेवेंथ वाले पोर्शन से आपको, अ, ध्यान रखना है। अब कुछ बच्चों ने उसको इलेवेंथ में पढ़ा होगा, कुछ बच्चों ने उसको ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, लेकिन मैं यहाँ आयनिक लिख रहा हूं क्योंकि एनसीईआरटी में वो बच्चे किसमें हैं, इलेवेंथ में, ठीक है। आयनिक में फॉर्मूले बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन काफी फॉर्मूले हैं। बफर, हाइड्रोलिसिस, देखो बफर का, हाइड्रोलिसिस का, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट, बफर का, हाइड्रोलिसिस का, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट का, इनके बहुत अच्छे से रिजल्ट्स याद कर जाइएगा। तो ये इलेवेंथ के पोर्शन हो गए और ट्वेल्थ के पोर्शन से काफी अच्छा खासा पूछा जाता है। ट्वेल्थ में अगर जो मुझे सबसे पहली चीज ध्यान में आती है वो सरफेस केमिस्ट्री है। सरफेस केमिस्ट्री से थियोरेटिकल क्वेश्चंस आते हैं। एनसीईआरटी बहुत अच्छे से पढ़ जाइएगा, एनसीईआरटी बहुत अच्छे से पढ़ जाइएगा। सरफेस केमिस्ट्री से ज्यादातर क्वेश्चंस थियोरेटिकल होते हैं, अगर न्यूमेरिकल्स आते भी हैं तो वो बहुत ईजी होते हैं, वो एक्चुअली एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म्स पे होते हैं, बहुत सिंपल होते हैं बेटा, लेकिन ज्यादातर क्वेश्चंस थियोरेटिकल आते हैं। कोलॉइड से अगर सेक्शन है तो कोलॉइड्स पे आपको थियोरेटिकल क्वेश्चन मिलेगा। सरफेस केमिस्ट्री के बाद फिर केमिकल काइनेटिक्स, केमिकल काइनेटिक्स है, फिर केमिकल काइनेटिक्स के बाद इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री और सॉलिड स्टेट, और सॉलिड स्टेट। एक और चैप्टर का मैं यहां पे नाम लिखना चाहूंगा, वो है लिक्विड सॉल्यूशन, लिक्विड सॉल्यूशन। तो ये वो चैप्टर्स हैं जो हाई वेटेज चैप्टर्स हैं, जहां से हमेशा क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। तो अगर आपको जल्दी से आखिरी 10-12 दिनों में कुछ चैप्टर्स रिवाइज करने हैं तो बच्चे 1 2 3 4 5 6 7 8 9, सो टोटल 9 चैप्टर्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, मान लीजिए 10 है, तो पर डे एक चैप्टर के हिसाब से आप चल सकते हो। एक चैप्टर आप डेली बहुत अच्छे से रिवाइज करने की कोशिश करो। जब आप चैप्टर, मैं बोलता हूं चैप्टर रिवाइज करना है तो ऑब्वियसली अगर आपने कोई चीज नहीं पढ़ रखी, जैसे सपोज किसी बच्चे ने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री नहीं पढ़ रखा है और उस, वो उसका ये कहना है कि इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आया है और मैं इसका कुछ भी नहीं कर पा रहा हूं, समझ ही नहीं पा रहा हूं कि ये इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में क्या है, तो अब इस आखिरी 10-12 दिनों में कुछ भी नया चैप्टर नहीं पढ़ना है, क्योंकि अगर आप पढ़ भी लोगे तो उस लेवल का कमांड नहीं कर पाओगे जिस लेवल के क्वेश्चन जेईई मेंस में पूछे जाएंगे। तो बेटर है कि उस टाइम को वेस्ट करने के बजाय वो दूसरी जगह आप यूटिलाइज कर लो। अगर कोई चैप्टर इनमें से आपने नहीं पढ़ रखा है या बिल्कुल एकदम गायब है आपके दिमाग से, अगर गायब है तो फिर आप क्या करोगे कि उसको ना पढ़ के उसका जो टाइम है दूसरी जगह यूटिलाइज करो, वो ज्यादा बेटर है। तो बच्चों ये 10 चैप्टर है, डेली एक चैप्टर बहुत अच्छे से रिवाइज करिए, फॉर्मूला रिवाइज करेंगे, नोट्स रिवाइज करेंगे और फॉर्मूलों को कहीं ना कहीं लिखे रहो, लगातार उसको देखते रहो, लगातार उसको देखते रहना है, तब आप बेटर कर पाओगे।
सो ये इलेवेंथ और ट्वेल्थ के पीसी के पोर्शंस हैं जिन पे आपको बहुत अच्छे से फोकस करना है। अब ये सारी बातें तब फ्रूटफुल होगा जब आप फाइनली एग्जाम में ये बिना प्रेशर लिए, बिना प्रेशर लिए एकदम बिंदास अंदाज में, क्योंकि आपने खूब मेहनत कर रखी है तो ऑब्वियसली आपको प्रेशर नहीं लेना है, क्योंकि जरूरत नहीं है। आपको मालूम है कि आपने बहुत अच्छे से मेहनत कर रखी है, एकदम फ्री स्टेट ऑफ माइंड से जाएंगे। और क्योंकि अगर आप प्रेशर में जाओगे तो वैसे भी बेटा जो आता रहेगा वो भी भूलोगे। जैसा मैंने कहा कि फॉर्मूले याद रखते हैं लेकिन बच्चे गलत अप्लाई करते हैं, तो एकदम फ्री स्टेट ऑफ माइंड से जाना है। पीसी के लिए एक चीज और मैं बताना चाहूंगा बेटा, एक और अच्छा फायदा है पीसी में क्या है कि ज्यादातर क्वेश्चंस, अब आपको मालूम है कि 30 क्वेश्चंस में से सिर्फ 25 क्वेश्चंस करने हैं, लास्ट में 10 क्वेश्चंस आते हैं जो कि न्यूमेरिकल डेसिमल टाइप होते हैं, उसमें से हमें 5 करने होते हैं। पीसी के ज्यादातर क्वेश्चंस उस वाले सेक्शन से होते हैं, तो आप वहां पे भी थोड़ा चांस ले सकते हो। अगर आपको किसी को लगता है कि इनमें से सारे चैप्टर्स हम लोग नहीं कर पाएंगे तो आप स्किप कर लो एक दो चैप्टर, लेकिन फिर वहां पे आपको चांस लेना पड़ेगा, क्योंकि लास्ट के जो 10 क्वेश्चंस हैं, ज्यादातर पीसी के क्वेश्चंस वो जो आखिरी के 10 क्वेश्चंस होते हैं ना न्यूमेरिकल डेसिमल टाइप, वहां पूछे जाते हैं, उनमें से 5 करने होते हैं। तो अगर आपका लक अच्छा रहा तो आपको 5 वो सारे के सारे मिल जाएंगे जो आप कर सकते हो, और जो 5 छोड़ने होंगे वो आप इजीली छोड़ सकते हो जो आपको नहीं पढ़ रखे होंगे, या इनमें से कुछ ऐसा होगा जो आपको नहीं आता होगा, वो उस 5 में आप छोड़ सकते हो। तो ये थोड़ा स्मार्टली मूव करिएगा बेटा, वहां पे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो बस इतना ही था, मुझे इतना ही बोलना है। थोड़ा अपने आप को काम रखो, कंपोज रखो, एकदम शांत रखना है और मेहनत करते जाना, खुश रहना, ठीक है। खुश रहना बहुत जरूरी है और इन चैप्टर्स को एक बार आप अच्छे से देख जाइएगा। Thank you so much.